जैसे कि अभी हम कांग्रेस कार्यालय के बाहर गए थे तो वहाँ पर कहीं ना कहीं फीकी पड़ी वहाँ दिखी कि किस तरीके से तैयारियाँ चल रही है। अब हम आज आम आदमी पार्टी के कार्यालय कार्यालय में मौजूद हैं, जहाँ पर जो इस बार आम आदमी पार्टी से उत्तराखंड के मुख्यमंत्री प्रत्याशी के रूप में अब सामने आ रहे हैं कर्नल अजय कोठियाल, उनसे बात करेंगे कि किस तरीके की चुनावी तैयारियां इस वक्त चल रही हैं और जानेंगे कि अब डिजिटल प्लेटफॉर्म में किस तरीके का जोरों शोरों से प्रदर्शन चल रहा है। तो सर, पहले तो आपका स्वागत है हमारे चैनल में। अब मैं आपसे जानना चाहूंगी कि जिस तरीके से आचार संहिता लागू हो चुकी है, चौदह फरवरी को अब चुनाव होंगे, तो इस पर आप क्या कहेंगे, किस तरीके से आपकी तैयारियां चल रही हैं?
कल इलेक्शन कमीशन ने 14 फरवरी की डेट डिक्लेयर करी है कि उत्तराखंड में इलेक्शन होंगे और इसका तो सबको स्वागत करना चाहिए, क्योंकि लोकतंत्र में जब जनता सरकार चुनती है और समय पे सरकार चुनेगी तो अपने आप ही गवर्नेंस भी अच्छी होती है, जनता की उम्मीदें भी जो होती हैं वो अच्छे तरीके से पूरी होती हैं। इस बार लेकिन एक ख़ास बात यह है कि हमें बड़ा प्रिकॉशन भी लेना पड़ेगा, क्योंकि कोरोना का जो ये नया वेरिएंट आ रखा है ये काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है और सेकेंड वेव जब कोरोना की आई थी तो उसमें जिस तरीके से डैमेज हुआ है सोसाइटी को, वो चीज़ हमें कहीं ना कहीं अवॉइड करनी है। इलेक्शन भी लेकिन साथ में होने चाहिए, तो उसका तरीका जैसे स्ट्रांगली रिकमेंड करा जा रहा है कि आज वर्चुअल तरीके से, डिजिटाइज तरीके से कैंपेनिंग होनी चाहिए, मतलब कहीं भीड़ ना हो ज़्यादा ताकि कोरोना के फैलने के जो चांसेस हैं वो ना बढ़े। और आम आदमी पार्टी की तो खासियत ही है कि वो बड़े स्ट्रॉन्ग तरीके से डोर टू डोर कैंपेनिंग करती है और डिजिटल मेथड को बहुत यूज़ करती है। हम लोग, हमारी जो शुरुआत होती है पार्टी की, सुबह सबसे पहले हमारी एक वर्चुअल मीटिंग होती है जिसमें कि अरविंद केजरीवाल जी उसको कंडक्ट कराते हैं, सबसे इनपुट्स लेते हैं और उसके बेसिस पे दिन भर की क्या एक्टिविटी होगी उस पर डिस्कशन होते हैं। उसके बाद वही स्टेट लेवल पे होती है वो डिस्कशन और उसके बाद में वो विधानसभा लेवल पे होते हैं वर्चुअल तरीके से। तो हम तो वर्चुअल तरीके से बहुत ज़्यादा प्रिपेयर्ड हैं इसको करने के लिए।
जी, तो मैं आपसे जानना चाहूंगी वो लास्ट ट्वीट क्या होगा जो आपका अभी इस वक्त है, कि आप लास्ट ट्वीट क्या था आपका वर्चुअल माध्यम से जिस तरीके से आप चुनावी बिगुल फूक चुके हैं, तो इसका लास्ट ट्वीट आज आपने क्या किया?
मतलब मैं समझा नहीं आपकी बात।
आ, मतलब जिस तरीके से आपकी चुनावी तैयारियां अब डिजिटल माध्यम से होंगी, तो इस चीज़ को लेकर आपका लास्ट ऐसा क्या पोस्ट रहा और ऐसा क्या चीज़ रही जो आप मुझे बताना चाहेंगे?
Last tweet, last Instagram, last WhatsApp में जो मैसेज है और जो लास्ट फेसबुक में जो जा रहा है, अभी चार मिनट पहले मैंने उसे बोला है और अभी आने वाला है, और वो यही चीज़ है कि किस तरीके से आम आदमी पार्टी जनता को आश्वासन देगी कि डिजिटल मेथड से अपने पॉइंट्स उन तक कन्वे करेगी और किस प्रकार से जनता की जो सोच है, जो उम्मीद है, वो हमारे पास आए वर्चुअल तरीके से और हमारे जो डोर टू डोर कैंपेन है उसके तरीके से। अभी दो तीन मिनट में वो लास्ट क्या, मैं तो आपको फ्यूचर वाला ट्वीट बता रहा हूँ जो होने वाला है अभी।
लेकिन साथ में क्या है कि जैसे हमारे पास क्या एडवांटेज हो गया है, हमने ना यहाँ पे कैंपेन चलाया, बिजली कैंपेन चलाया 300 यूनिट बिजली का, तो उसमें कोई साढ़े चौदह लाख फैमिलीज़ ने रजिस्ट्रेशन कराया है। ये हमारे पास डिजिटाइज रजिस्ट्रेशन के जो डेटा है। फिर उसके बाद में हमने यूथ को रोज़गार को जो चलाया, उसमें कोई आठ सवा आठ लाख यूथ ने रजिस्ट्रेशन करा रखा है। फिर महिला गारंटी स्कीम आजकल हम चला रहे हैं, जिसमें कि एक हज़ार रुपये उनके अकाउंट में हर महीने जाएंगे। तो अभी तो शुरू हुई है, लेकिन दो सवा दो लाख इसमें आ गए हैं। उत्तराखंड को आध्यात्मिक राजधानी बनाएंगे, सवा दो लाख करीब रजिस्ट्रेशन उसमें हुए। फिर उसके बाद में उत्तराखंड के बाहर जो तीर्थ स्थान है उसमें कैसे लोगों को भेजेंगे एक तीर्थाटन जगहों को दिखाने के लिए, उसमें कोई सवा दो लाख रजिस्ट्रेशन हो रखे हैं। बोलने का मतलब ये है हमारे पास डेटा है कोई 18 लाख तो है कॉमन, और अगर सारा मिला के चलें तो कोई 27 लाख के करीब डिजिटल डेटा है, जिससे रेगुलरली हमारे जो कॉल सेंटर हैं वो टच में है और वो ये प्रोसेस ना चलती जा रही है, ये आज शुरू नहीं हुई है। अब क्योंकि वर्चुअल मीन्स का हमें ज़्यादा रिकमेंड तरीका जो दिख रहा है, तो अब हम अपने कॉल सेंटर को और बढ़ा रहे हैं, और क्योंकि ये डेटा हमारे पास है और हम लोगों के साथ टच में हैं, तो हमारे पास ऑलरेडी एक मीन बन चुका है लोगों के अंदर तक कैसे जाएं। दूसरा जो हम बोलते हैं डोर टू डोर कैंपेनिंग, हमने क्या करा है, हर विधानसभा में डिस्ट्रीब्यूशन करा है, कोई 7 या 8 मंडल बनाए हैं, उसके बाद में हर मंडल के नीचे 4 या 5 सेक्टर बना रखे हैं, हर सेक्टर के नीचे 5 या 6 बूथ हैं। ये सब डिपेंड कर रहा है कितनी पॉपुलेशन है, कितना इलाका है उस पर। अब जो बूथ है उस बूथ में 5 या 6 स्ट्रॉन्ग मेंबर्स हैं जो घर घर में जाकर के कार्रवाई उन्होंने शुरू कर दी है कि कैसे हम आम आदमी पार्टी के पॉइंट को, विचारों को जनता तक लेके जाएंगे और जनता उन पॉइंट्स को कैसे हमारे तक भेजेगी। और ये जो मैंने स्कीम बनाई है, ये जो ऑर्गेनाइजेशन बता रहा हूँ, इसको हमने हर अलग-अलग व्हाट्सएप ग्रुप बना करके इसमें जोड़ा हुआ है, और जो मंडल वाले हैं वो फाइनली हमारा जो यहाँ पे देहरादून में या उत्तराखंड का जो संगठन है उसका जो मेन जो सेटअप है उसके साथ जोड़ रखा है।
जी सर, अगर आपकी सरकार सत्ता में आ जाती है इस बार, तो जो पहाड़ की मुख्य समस्या है पलायन, उस पर आप क्या करने वाले?
अगर हमने अच्छे स्कूल यहाँ पे दे दिए, अच्छे हॉस्पिटल बना दिए, युवाओं को रोज़गार दे दिया पहाड़ों में, भ्रष्टाचार ख़त्म कर दिया, सड़कें अच्छी कर दी, बिजली पानी प्रोवाइड कर दिया, तो पलायन तो अपने आप ही रिवर्स हो गया। पलायन के कारण ही ये सारे यही है। इन चीज़ों को पूरा कर देंगे तो अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव जो है वो हम अचीव कर लेंगे, जिसे बोलेंगे रिवर्स पलायन।
जी, तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। इसी के साथ अब हम आगे देखते हैं कि किस तरीके का माहौल बना हुआ है आम आदमी पार्टी कार्यालय के अंदर, कि किस तरीके से यहाँ पर जोरों शोरों से तैयारियां चल रही है। IT cell की तरफ भी मैं चाहूँगी कि एक बार आप दिखा दें कि यहाँ का जो IT cell है किस तरीके से काम कर रहा है। काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर IT sector देखने को मिल रहा है। यहाँ पर लगातार ट्वीट्स और जो भी आम आदमी पार्टी का ऑफिशियल हैंडल है उसको मेंटेन किया जा रहा है। तो इसी के साथ आज की आम आदमी पार्टी का जो मैंने आपको दिखाया है, यहाँ पर लगातार कार, काम जो है चुनाव को मद्देनजर रख जारी है। तो इसी के साथ अब मैं आपको और आगे जाके बीजेपी कार्यालय की भी तस्वीरें दिखा दी हूँ कि इस तरीके से यहाँ पर काम चल।